तो जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, अभी सर्दियों का मौसम है और बाज़ार में ढेर सारी हरी सब्जियां मिल रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना इन हरी सब्जियों को लेके एक कटलेट बना लिया जाए। तो चलिए फटाफट से हम कटलेट बना के तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने कढ़ाई ले लिया है दोस्तों। इसमें हम 1 चम्मच के करीब तेल ऐड करेंगे। तेल जैसे ही हल्का गर्म हो जाए हम इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड कर रहे हैं। इसमें आप बहुत ही कम से कम तेल का इस्तेमाल करें दोस्तों। अब यहाँ पे मैंने स्प्रिंग अनियंस ले लिया है दोस्तों, जिसका हम सामने का पार्ट और पीछे का पार्ट दोनों इस्तेमाल करेंगे। तो आप स्प्रिंग अनियंस को बिल्कुल रफली चॉप कर ले, बारीक चॉप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैंने स्प्रिंग अनियंस को चॉप कर लिया है और इसे मैंने तेल में ऐड कर दिया है। अब प्याज को हम 1 से 1.5 मिनट तक के लिए बस भून लेंगे। इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखें। अब इसके बाद हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बड़ी कटोरी भर के फ्रेंच बीन्स का ऐड किया है दोस्तों। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक शिमला मिर्च को चॉप करके इसमें ऐड कर दिया है। आप सभी सब्जियों को बिल्कुल रफली चॉप करें, बारीक चॉप करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब इन सारी सब्जियों को 1 से 2 मिनट तक भूनने के बाद हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रहे हैं दोस्तों। अब अदरक लहसुन का पेस्ट को ऐड करने के बाद हम इस मिक्सचर को 1 से 2 मिनट तक के लिए और पकाएंगे, ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चा फ्लेवर है वो चला जाए। अब इसके बाद हम यहाँ पे आधी कटोरी हरा मटर इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों। मैंने यहाँ पे कच्चे मटर का इस्तेमाल किया है दोस्तों इस टाइम पे, इसलिए मैंने मटर को ऐड कर दिया है। लेकिन अगर आप फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों तो आप मटर को थोड़ी देर बाद ऐड करें। अब यहाँ पे मैंने नमक ऐड कर दिया है, नमक स्वाद अनुसार आप ले लें। अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, इससे एक बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। इसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, इससे थोड़ा सा तीखापन मिलेगा हमारे कटलेट को। अब इसके बाद आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब सभी मसालों को ऐड करने के बाद हम इस मिक्सचर को एक बार बहुत ही अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इस मिक्सचर को 1 से 2 मिनट तक के लिए और पका लेंगे दोस्तों। अब यहाँ देखिए मसाले और सब्जियों को बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों ने पका लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। देखिए मैंने धनिया के पत्ते को काटा भी नहीं है, बस इसी तरीके से हम इसमें ऐड कर देंगे इसे। अब धनिया को भी ऐड करने के बाद हम इसे 1 से 2 मिनट तक के लिए और पकाएंगे। 1 से 2 मिनट तक सभी चीज़ों को पकाने के बाद मैंने यहाँ पे देखिए एक कटोरी भर के पालक के पत्ती इसमें ऐड कर दी है दोस्तों। अगर आप चाहें तो बथुआ या फिर मेथी, जो भी आपके पास साग हो उसे भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। जो भी हरी सब्जियाँ आपके पास अवेलेबल हो दोस्तों, इसके अलावा गोभी या कैबेज, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने पालक के पत्ते को ऐड करने के बाद इसे ढक दिया था। ये देखिए हमारी सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें थोड़े से काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा आमचूर पाउडर ऐड कर रहे हैं। काली मिर्च से इसमें एक बहुत ही अच्छा तीखा फ्लेवर आएगा और आमचूर से ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। अब आमचूर और काली मिर्च को ऐड करने के बाद देखिए सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे तरीके से मिला लेंगे और इसे ढक के बस तब तक पकाएंगे जब तक इसका जितना भी पानी है वो सूख ना जाए। अब लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ दोस्तों।
अब गरम मसाला पाउडर ऐड करने के बाद हम इस मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। यहाँ देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो ठंडा हो गया है। अब हम एक मिक्सिंग जार में इस मिक्सचर को लेंगे और इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। याद रखें इसमें पानी ऐड ना करें, बस इसी तरीके से इसका पेस्ट बनाएं। ये देखिए हमारा जो पेस्ट है वो बन के तैयार हो गया है। हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए एक उबला हुआ आलू जिसे मैंने फाइनली ग्रेट कर लिया है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आलू की वजह से इसमें एक बहुत ही अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। और उसके बाद मैंने यहाँ पे 50 ग्राम पनीर लिया था जिसे मैंने कद्दूकस करके इसमें ऐड किया है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे 2 चम्मच बेसन इसमें ऐड कर रही हूँ दोस्तों। अब हम अपने कटलेट को और भी ज़्यादा क्रिस्पी और करारा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 बड़े चम्मच भर के ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल किया है दोस्तों। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब ना हो तो आप नॉर्मल ब्रेड लें, उसे मिक्सी में घुमा लें, आपका ब्रेड क्रम्ब बन के तैयार हो जाएगा। अब सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए अपनी हाथों की मदद से इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे। यहाँ देखिए हमारा मिक्सचर कटलेट के लिए बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। अब ये देखिए दोस्तों, ये मिक्सचर हमारे हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। हम हाथों को थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। हाथों को थोड़ा सा तेल से हमने ग्रीस कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन इसका मिक्सचर का लेंगे और इसे कटलेट का आकार देंगे। ये देखिए अब मैं इसे थोड़ा सा ट्विस्ट देना चाहती हूँ दोस्तों, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा चीज़ स्टफ़ किया है ताकि ये कटलेट खाने में और भी ज़्यादा tasty हो जाए। तो यहाँ मैंने प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने चीज़ को कद्दूकस करके रख लिया था, उसके बाद मैंने इसको चीज़ को इसमें भर दिया है। ये देखिए अब हम इसे कटलेट का शेप दे देंगे। इस तरीके से मैंने राउंड किया है और उसके बाद इसे हल्का सा दबा दें। दूसरी तरफ मैंने एक प्लेट ले लिया है और प्लेट को मैं थोड़ा सा ऑयल लेके इसे ग्रीस कर दूंगी ताकि अगर मैं कटलेट इसमें रखूँ तो ये प्लेट में ना चिपके। अब यहाँ देखिए ये मेरा पहला कटलेट बन के तैयार हो गया है दोस्तों। इसी तरीके से मैं बाकी के कटलेट को भी बना के तैयार कर लूँगी। वैसे तो ये hara bhara kakab 5 star restaurants में और होटल्स में बहुत ही ज़्यादा महंगे मिलते हैं दोस्तों, लेकिन आप इसे घर में घर की सब्जियों के साथ बना के बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। मैं तो कहूँगी दोस्तों आप इस कटलेट को बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में ज़रूर ऐड करें, क्योंकि ये दिखने में तो खूबसूरत है भी और खाने में जितना ज़्यादा tasty है उतना ही हेल्दी भी है। ये देखिए लास्ट में मैं इसकी गार्निशिंग थोड़ी सी काजू के साथ कर रही हूँ। काजू को इसमें ऐड करने की वजह से दोस्तों देखिए ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल hara bhara kakab की तरह दिख रहा है। आप चाहे तो इस स्टेज पे आप इसे एक हफ्ते के लिए फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं। अब दूसरी तरफ चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। अब फ्राई करने से पहले मैंने सारे कबाब्स को देखिए दोस्तों ब्रेड क्रम्स में इस तरीके से अच्छे तरीके से कोट कर लिया है।
इससे हमारे जो कबाब्स है बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। दूसरी तरफ मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में मैंने 2 टेबलस्पून भर के तेल गरम कर लिया है। तेल जैसे ही हल्का गर्म हो जाए हम इसमें अपने कबाब्स को एक एक करके ऐड कर देंगे। इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम रखेंगे दोस्तों।
कबाब्स को ऐड करने के बाद 2 से 3 मिनट तक इसे ना पलटे। 2 से 3 मिनट के बाद एक चम्मच की मदद से बिल्कुल हल्के हाथों से इसे पलटेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जो कबाब्स है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। थोड़ा भी अगर आप इसमें ज़ोर लगाएंगे ना ये टूट सकते हैं। ये देखिए मैंने सारे कबाब्स को अच्छे तरीके से दोनों साइड से पलट लिया है और ये देखिए मेरे कबाब्स बन के बिल्कुल तैयार हो गए हैं। चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं।
तो अब मैं इसकी प्लेटिंग थोड़ी सी टोमेटो सॉस के साथ कर रही हूँ दोस्तों। दिखने में ये जितना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है ना, खाने में ये उतना ज़्यादा tasty है और उतना ही ज़्यादा हेल्दी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें दोस्तों और अपने कमेंट्स और सजेशंस हमारे साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए दोस्तों तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।